आप सबका chandrakar sir classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा आयोजित कक्षा 10वीं का जो बोर्ड क्लास है उसमें आने वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चन पर। आज हम लोग यूनिट 4 की चर्चा करेंगे इस वीडियो में, जो कि त्रिकोणमिति है। इसमें 10 अंक के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, जिसमें से एक 6 नंबर का दीर्घ उत्तरी, एक 2 नंबर का अति लघु उत्तरी और एक एक नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछे जाना है। आइए हम लोग 6 नंबर के क्वेश्चन पर चर्चा करें। तो सबसे पहली संभावना बनती है त्रिकोणमितीय समीकरण हल करना। आपके स्क्रीन पर दो क्वेश्चन नजर आ रहा है। पहला है cos theta upon cosec theta plus one plus cos theta upon cosec theta minus one equal to two. इसको हल करना है, अर्थात हल करके आपको थीटा का मान ज्ञात करना है, जबकि शर्त ये है कि थीटा का जो मान है वो 90 से 0 के बीच होनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है cos theta upon sine theta plus cos theta upon 1 plus sine theta equal to 4। इसको भी आपको हल करके थीटा का मान निकालना है। इन दोनों क्वेश्चन में एक क्वेश्चन की आने की जो संभावना है बहुत ही प्रबल है। इसके साथ ही अगला क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए रूट में 1 plus sine theta upon 1 minus sine theta equal to 1 plus sine theta upon cos theta. कई बार इसी को आगे पूछ दिया जाता है, इसके बराबर दिखाइए sec theta plus tan theta, तो आपको एक ही स्टेप आगे जाना है। अगला क्वेश्चन है, यदि cos theta plus sine theta equal to root two cos theta हो तो सिद्ध कीजिए cos theta minus sine theta equal to root two sine theta. उम्मीद करता हूँ ये भी आप लोग कर लिए होंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि x equal to a cos theta minus b sine theta व y equal to a sine theta plus b cos theta हो तो सिद्ध कीजिए x square plus y square equal to a square plus b square. अगला क्वेश्चन है, यदि tan theta plus sine theta equal to m हो व tan theta minus sine theta equal to n हो तो सिद्ध कीजिए m square minus n square equal to 4 into root m n. अगला क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए sine theta upon 1 plus cos theta plus 1 plus cos theta upon sine theta equal to 2 cosec theta. उम्मीद है ये भी आप लोग बहुत अच्छे से कर लिए होंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि x equal to r a sine A cos C equal to और दूसरा है y equal to r into sine A into sine C व z equal to r cos A हो तो सिद्ध कीजिए r square equal to x square plus y square plus z square. इसके साथ ही अगला बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है वो ये है, त्रिभुज ए बी सी में यदि उसका अंतःकोण क्रमशः कोण ए, कोण बी व कोण सी है तो सिद्ध कीजिए sine A plus B upon two equal to cos C upon two. प्यारे बच्चों, ये जो क्वेश्चन है वो कई प्रकार से और पूछा जा सकता है। जैसे यहाँ पर a plus B upon two है, उसको b plus c upon two equal to करके दूसरे तरफ ए अपान टू पूछा जा सकता है, या a plus c upon two equal to ऐसे करके दूसरे तरफ बी अपान टू पूछा जा सकता है। साथ ही अभी साइन और कॉस का पेयर दिखाई दे रहा है, ये टेन और कॉट का भी पेयर बन सकता है, ये सेक और कोसेक का भी पेयर बन सकता है। तो इससे छः क्वेश्चन बनेंगे। आप बड़े अच्छे से इसका प्रोसेस जान लीजिएगा, मेथड जान लीजिएगा, तो कैसे भी घुमाएगा आप लोग बहुत अच्छे से बना लेंगे। आइए दो नंबर के वाले क्वेश्चन की शुरुआत हम लोग करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको मान याद करना है। Sine 31 degree upon two cos 59 degree, इसका वैल्यू आपको पता करना है। साथ ही sec 70 degree upon cosec 20 degree plus sine 59 degree upon cos 31 degree, इसका भी वैल्यू आपको पता करना है। आपको सिद्ध करना है sine 90 minus theta into cos 90 minus theta upon tan theta equal to cos square theta, ये आपको प्रूव करना है। साथ ही आपको वैल्यू पता करना है 3 into sine seventeen degree into sec 37 degree, इसका वैल्यू आपको पता करना है। अगला क्वेश्चन में पुनः आपको वैल्यू पता करना है। क्वेश्चन है 3 into cos 80 degree into cosec 10 degree plus 2 cos 59 degree into cosec 31 degree, आपको पता करना है इसका वैल्यू। अगला क्वेश्चन आपको प्रूव करना है sine 63 degree into cos 27 degree plus cos 63 degree into sine 27 degree, इसका वैल्यू 1 होता है, ये आपको प्रूव करना है। अगले क्वेश्चन दो नंबर का, जिसमें आपको मान पता करना है। क्वेश्चन है sine 47 upon cos 43 to the power 2 plus cos 43 upon sine 47 to the power 2 minus 4 cos square 45 degree, इसका वैल्यू आपको पता करना है। अंत में प्यारे बच्चों दो नंबर का एक प्यारा सा क्वेश्चन, यदि साइन ए बराबर cos B then prove that A plus B up A plus B equal to 90, ये आपको प्रूव करना है। इसके बाद आ, इसके बाद अगला क्वेश्चन हाइट एंड डिस्टेंस का है।
हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पर लग गया, देख लीजिएगा छह नंबर का। ये टक्कर देने के लिए आएगा, त्रिकोणमिति समीकरण हल करो, ऊपर आप लोगों ने देखा, या प्रूफ that वाली कोई भी क्वेश्चन आएगा उसको टक्कर देने के लिए जरूर आएगा हाइट एंड डिस्टेंस, अर्थात अथवा में पूछा जाएगा। तो हाइट एंड डिस्टेंस के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन का संग्रह आपके स्क्रीन पर आ रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। पहला क्वेश्चन, एक मीनार के आधार से एक सरल रेखा में ए और बी दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण एक दूसरे का पूरक है, तो सिद्ध कीजिए मीनार की ऊंचाई रूट ए बी होगी। इस क्वेश्चन की आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है, उम्मीद करता हूं नहीं भी किए होंगे तो अच्छे से कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी स्तंभ के पाद बिंदु से 15 मीटर ऊंचे एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 अंश है। यदि भवन के पाद बिंदु से स्तंभ के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश है, तब स्तंभ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। इसको भी आप बहुत अच्छे से करिएगा। अगला क्वेश्चन है, दो मीनारों के बीच की क्षैतिज दूरी 120 मीटर है। दूसरे मीनार के शीर्ष से देखने पर प्रथम मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण 30 अंश है। यदि दूसरे मीनार की ऊंचाई 40 मीटर है तो प्रथम मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। उम्मीद करता हूं इसको भी बहुत अच्छे से आप लोग कर लिए होंगे। अगला क्वेश्चन है, एक लड़का 30 मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से भवन का शिखर का वो जो उन्नयन कोण है वो 30 अंश से बदल के 60 अंश हो जाता है। तो आपको बताना है वो जो लड़का है वो भवन की ओर कितना चला है। प्यारे बच्चों, एक चीज आप सुन लीजिए, ऊंचाई और दूरी में कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले आप क्वेश्चन को 2-3 बार पढ़िएगा। 2-3 बार पढ़ करके उस क्वेश्चन को पढ़ करके आप फिगर ड्रा कर लीजिएगा, चित्र बना लीजिएगा। और जब आप चित्र बनाएंगे तो आपको दो समकोण त्रिभुज मिलेगा। आप बारी-बारी से दोनों समकोण त्रिभुज पर अटैक करके एक-एक समीकरण प्राप्त कर लीजिएगा। और दोनों समीकरण को जब आप लोग हल करेंगे तो आपको जो भी चीज़ें पूछी गई है बहुत ही आराम के साथ बन जाएगा। यहाँ तक कि मान लीजिए आप किसी क्वेश्चन की तैयारी नहीं करके गए हैं, तब भी इस, इस महत्वपूर्ण विधि से आप कोई भी क्वेश्चन बना सकते हैं। जहाँ तक एक नंबर का सवाल है, एक नंबर के सवाल में सारे जो सूत्र है, सारे जो सूत्र है, जैसे मान लीजिएगा साइन 90 माइनस थीटा का cos theta, cos 90 minus theta का साइन थीटा, इसी प्रकार से tan 90 minus theta, cot 90 minus theta, sec 90 minus theta, cosec 90 minus theta, ये सारे सूत्र आपको पता होने चाहिए। एक नंबर का क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। इसी प्रकार से साइन थीटा और कोसेक थीटा का जो गुणनफल है वो एक होता है, इसी प्रकार से टेन थीटा और कॉट थीटा का जो गुणनफल है वो एक होता है। इसी प्रकार से आप देख पाएंगे सेक थीटा और कॉस थीटा का गुणनफल एक होता है। ये सारी चीज़ आप लोग बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे। साथ ही साथ जो आपको छः त्रिकोणमितीय अनुपात है उनमें जीरो से लेकर के 90 डिग्री तक कुछ चुनिंदा मान जैसे जीरो डिग्री का, थर्टी डिग्री का, है ना, फोर्टी फाइव डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का, नाइन्टी डिग्री का, ये सारे मान आपको पता होने चाहिए। यहीं से एक नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उम्मीद करता हूँ इस त्रिकोणमिति चैप्टर से, इस त्रिकोणमिति यूनिट से आपको पूरे दस मार्क मिलेंगे। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगता हो तो निश्चित रूप से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपके घर तक पहुंच जाए, और अच्छा लगता हो तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.